लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें करें आइकन को अल्ट्रा चनल्स को अल्ट्रा चनल्स के लिए। कर दो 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 झाल झाल सर यह फोटो देखिए सिर के दाहिन हिस्से में चोट का निशान है सर मैंने सारे अंगल से फोटो ले लिए हैं अच्छा अभी और फोटो ले लिए हैं कामरूल सर यहां की सारी प्रोसेजर कंपलीट होने के बाद लाष को पोस्ट मॉटम के लिए भेजने ना तो फिर लाष को पोस्ट मॉटम के लिए भेजने के तैयारी करो सार, चरब, उठाओ, आजाओ, उठाओ, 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 जी, मैं मामले की चांच करता हूँ, चिंदा मत किजिए, ओके थेंक यू, सार, सार, हुँ, किसी ने इस लाश को क्लेम किया है, क्या, जी, नहीं, सार, आस-पास के थाने में पता किया है, सार, हर एक थाने में पता तो किया है, हमें किसी भी थाने से मिसिंग रिपोर्ट नहीं मिली है, सार, लाश के सिर में एक 2.0 का बुलेट मिला है, चल तो मतलब ये कि इसे लावार इस लाश बता कर दफनाना पड़ेगा सर इस केस की सच्चाई पता लगाना मुश्किल लग रहा है सुनो अतिक, लाश और सच, ये दोनों चुपाए भी नहीं चुकते हैं सर चान मिन करते रहो, मैं भी बता करता हूँ सुनो, लाश को फिलाल, सी एडी मौर्ग में विजवा दो सुनो, समय पांना भी मौर्ग भी मौर्ग में थेके भी मौर्ग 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 Früh एक्स्क्यूस मी, सुनिये सर, सुमन, सुमन, क्या तो मुझे सुन पा रहे हो, कोई है यहाँ? १॥ Help! कोई है क्या? प्लीज! कोई मेरी बात सन रहा है प्लीज, मेरी मदद कीजिये किसी को सुनाई नहीं दे रहा क्या? प्लीज, कोई' स्ट्रेचर लेकर आए चलो-चलो, चल्दी करो जल्दी कीजिये, जल्दी विज़िने जल्दी निकालिये जल्दी, जल्दी करिये, प्लीज! सुमान, सुमान, कुछ नी होगा तुम्हे, जल्दी कीजे, प्लीज! सुमान, सुमान, सुमान! मैडम, सुनिये मैडम, प्लीस पेशंट का फॉर्म भर दीजिये! सुमान, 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 सुमान सुमन, तुम कब मुझे सही उंगली पे रिंग पहना होगे बताओ अरे छोड़ो ना ये रिंग मिंका नाटेक ज़रा गौर से एक बात सुचू दर्शकों से स्टेडियम खचा-खच भरा हुआ और करोडो लोग चिला रहे हैं सुमन, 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 बोले जा रहे हैं हमारे गाने लाखो लोगों की जुबान पर है शहर की गली-गली में मिराकल हो जाएगा कितना अच्छा लगता है ना ये ख्वाप तो तुम कब से देख रहे हो लेकिन कोई मिराकल हो ही नहीं रहा आरे हो नहीं रहे ना, हो जाएगा, मुझे क्या लगता है जानू, तूम थोड़ी ज्यादा ही निराश हो, अगर ज्यादा निराश हो जाओगी ना, तो मैं सपनों की परी के साथ भाग जाऊओंगा अच्छा जी तब क्या करोगी मैं तुम्हारे सप्टों की परी की पहले पैर तोड़ूंगी, उसके बाद एक राजकुमार से शाधी करके, अपना घर बसाऊंगी. और फेर मैं अपने घर में कुत्ता बालूंगी. उस कुत्य का नाम रखूंगी सुमन. उस सुमन को, उस कुत्ते सुमन को चुमूँगी, प्यार करूँगी और ठपड मारूँगी, ऐसे मारूँगी, समझ रहे हो ना? सुमन मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो, I love you so much, लेकिन, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों, आज कर मुझे तुम्हे खोने का डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि तुम मुझे से दूर हो रहे हो, तुम्हे खोने का डर मुझे बहुत ज्यादा सता रहा है, पता है मैं क्या चाह कि मैं आखें खोलू तो तुम देखो, आखें बंद करो तो भी तुम देखो, तुम बास में ना हो तो भी तुम्हें फील करती रहूं, तुम साथ में ना हो तो भी तुम्हें महसूस करना चाहती हो सुमन, मैं चाहती हूं कि मेरी जिंदगी के हर बल में सुमन हो, सुमन ही ह मेरी दुनिया, तुम्हेना ये सब कुछ पागलपन लगता होगा, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, I don't care, मैं तुम्हारी जिन्दगी में ना होती तो भी तुमसे कोई प्यार करता, लेकिन नायरा की तरह, तुम्हें कोई भी इतना प्यार नहीं कर सकता, मार डालूँगी तुम्हें, तुम्हें जान से मार दूँगी, तुम सिर्फ मेरे हो, जिस्टा, मेरा पेशन्ट कैसा है? आपका कॉन सा पेशन्ट? यह मतलब कॉन सा पेशन्ट? अभी तुम्हें लेकर आई थी उने स्ट्रेचर पर? मैम, आपका पेशन्ट लेकर आई. आप लोगी तो स्ट्रेचर पर उठाकर लेकर आई. आप समझने की कोशिश कीजिए, पिछले तीन घंटे में कोई पेशन्ट नहीं आया. अभी मैं खुद पेशन्ट लेकर आई हूँ, आप बोल रहे हैं कि तीन घंटे से कोई पेशन्ट नहीं आया. अपका दिमाग तो ठीक है. मैम, सुनिये तो. यह कौन है? मैम, मैं देखती हूँ. देखती हूँ मतलब, यह मेरा पेशन्स उबन नहीं है. हम बाहर चलकर बात करें. ओ माइग गॉड यहां क्या हो रहा है? मजग चल रहा है, क्या? तुम लोग उसे नॉमली बात करने का कोई फाइदा ही नहीं है. हम बाहर चलकर बात भी चुप गडा मामुत कर सकता हूं लेकर वोले कि आलेका नाथ भलता लेकिन हम लेकर कर अधाया था पेस्तार होस्पितल ठीक हम लोग देखते हैं प्लीज आप लोग आजाएं अभी आजाएं अभी आजाएं प्लीज जलिए थैंक्यू सोज माम आप समझ क्यों नहीं रही हैं बिल्कुल जब जाओ अपने सुपरवाइसर को प्ला कर लाओ कहा ना जाओ बुला कर लाओ ठीक है भागल गई हलो सुनो राजू अच्छा बता सकते हो कि सुमन का है आप कौन अरे मैं नाइरा सुमन का रोड एक्सिडेंट हुआ है मैं उसे हॉस्पिटल लेकर आई थी वो केबेन में नहीं है हॉस्पिटल से गायब हो चुका है वो कहा है मुझे पता है अच्छा वो क्या बिल्कुल भी प्रशूम में चलियं अच्छा आप लोगों के मैनेजमेंट सिस्टम का यह अल क्यों है हां पेशन को हो शाय तो क्या वो होस्पिटल से अकले निकल जाता है वाल तो लो कहीं के है हम इस त तरह आए शाही है किस तरुफ आएशर आईए सर फुटिज को दुबारा चलाईए जस बैक बैक फॉरवर्ड आई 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 देखो तो जरा वहाँ पर कैसे स्वया हुआ है इसे ढूंते हुए मैं पागल हो गई देखो क्या हालत है सुमन पूरा दिन यहां नशा करके पड़ा रहता है जा इधर से जब भी आता है तो इस इल्यूजन को साथ में लेके आता है यह तुझे पागलों की तरह ढूंड रही थी इसने लेकर आया हूँ दोस्ते कर लायक नहीं है तो भाग जा कवे मुह मत दिखाना मुझे तुम होस्पिटल से बिना बता क्यों आ गए हां? पूरे होस्पिटल में तुम्हे पागलों की तरह ढूंड रही थी? कहां थी एक साल से? क्यों क्यों तुमने ऐसा? तुम्हारे बिना एक घंड़ा भी एक साल से? मुझे स्यादा लगता है मुझे नहीं रह सकता मैं मुझे गलती हो गही मुझे माफ कर दो माफ कर दो मुझे नायरा माफ कर दो मुझे छोड़कर कहीं मज जाना मुझे गलती हो गही नायरा मुझे माफ कर दो नायरा अरे अतीक बैठो बैठो ना सर एक सीरियस प्रॉब्लम लेकर आया हूं कैसी प्रॉब्लम होस्पिटल से ट्रिपल लाइन पर एक कॉल आता है मैं हाइवे पे था तो मुझे इंफॉर्म किया गया वहीं था तो खुदी इंवेस्टिगेशन करने चला गया जाकर देखा सर तो एक औरत ने एक कम्प्लेंड क की थी वो एक पेशन्ट को लेकर हॉस्पिटल गई थी और अब वो पेशन्ट गायब है लेकिन वो हॉस्पिटल मैनेजमेंट यह कह रहा है कि वो पेशन्ट को लेकर आई ही नहीं थी वेरी इंट्रेस्टिंग मिस्टीरियस भी है सर इस हार्ट डिस्क में मैं हॉस्पिटल क सारे CCTV फुटेज लेकर आया हूँ आप एक बड़ देख लीजिए हम देखता हूँ वो तो उस पेशिंट के साथ जा रही है और फॉम भी भर रही है अच्छा सुनो मेरा नया नंबर तुम्हारे फोन में सेफ कर दिया है ठीक है और खबरदार वो सब फालतु नशा बिल्कुल भी मत करना क्या कहा कुछ समझ आया देखो मेरी तरफ समझ गए है और कोई भी परिशानी हो तो मुझे फोन करना समझ रहे हो सुमन मुझे अभी निकलना होगा काँ जा रही हो मेरे घर मेरे हस्बंड मेरा इंतजार कर रहे है हस्बंड रूबल वो बहुत ही रिस्पॉंसिबल और अच्छे इंसान है तुमसे एक दिन मुलाकात करवाती हूं तुम मजे कर रही हो राइट दरसल जब समझ आया कि तुम्हारे साथ नहीं बन रही है घर से बार बार शादी का प्रेशर आ रहा था तुमने भी तो ना कर दिया था मामी पापा को ना बुलने का उप्शन नहीं था घर का प्रेशर तुम्हारा ना कर देना इन सारी बातों से परिशान होकर मजबूरन हां करना पड़ा क्यों करना पड़ा? कैसे कर पाई तुम ये? आखिर ये मुम्किन कैसे हुआ, बता बोलो तुम्हारे हस्बन को पता भी है कि तुम्हारे साथ मेरा कितना गहरा रिश्टा था पता है तुम्हारे हस्बन को ये बात? ये सब क्या बोल रहे हो तुम् क्या बोल रहा हूं मतलब क्या बोल रहा हूं समझ में नहीं आ रहा है हिंदी में बात कर रहा हूं कुछ बोल क्यूने नहीं हो तुम सुनाय नहीं दे रहा है क्या सब लोग यहाँ देखिये आप सब लोग देखिये यह लड़की प्यार तो मुझसे करती है लेकिन शादी किसी और के साथ कर ली सब लोग जानते हो थे तंव अपने होच मेरी क्या थी मेरी क्या थी मेरी तुम्हारा अच्पो को करें यहाँ लुक सो तो मुझसे स्यादा सुनदर रहा है यह तुम्हेरा हस्बन मुझसे ज्यादा अमीर है बहुत सारे पैसे थन, दौलत, घर, गाड़ी इन सब का फुल पैकेज है इसले हुसे जादी जी तुमने? नायरा, कहां गई थी? कबसे फोन कर रहा हूँ, तुम फोन भी नहीं उठा रही हो, तुम्हें पता भी है कितने टेंशन में था, क्या तुम्हें कॉमन सेंस नहीं है, अच्छा, आम सॉरी, मैं बहुत थक चुकियो, रुबेल, प्लीजुुुुुुुुुुुुुुुु बफ़.. झाल झाल हुआ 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 हु गुर्णादी बुर्णादी एफ लुटाए लुटा रवाल प्रहुट भोल比較 है, जहाओां जहाँ है? कर दो प्रहुट। कि व्यूल है, व्यूल है, आपियूब। कि व्यूला झा रहाओ थ। लुह... मेरे हास्बेन मेरा इंतजार कर रहे है जब समझाया तुम्हारे साथ नहीं बन रही है रूबेल वो बहुत ही रेस्पॉंसिबल और एक अच्छे इंसान है कर दो बहुत है हाँ! कषिर questionable παर दो, से भी और नाओ! प्होन無ड़्त! फोन डाओ! फोन डाओ! … खो मैरा सब क्या है समन और खाद क्यों भेज़रे हो सुमनने भूम 좀 यह कुई और देख लेगा तो पता है न क्या होगा मैं जानता हूं नायरा जैसे मैं तुम्हें देखने के लिए बेचाहिन रहता हूं ना बिल्कुल वैसे तुम मुझे देखने के लिए बेताव रहती हो कि तुम मुझे समझते भी हो मुझसे बहतर तुम्हें कौन समझेगा बता हो अचा सुनू ना मुझे ने गाना गाने का बड़ा मन हो रहा था नैरा तुम आओगी इसलिए मैं सपना देखता हूँ और एक एक दिन बीतता जाए तुम क्या चाहते हो सुमन मेरी आखे मुझसे नाराज है इसलिए मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ नायरा तुम्हाँगी ना ट्राइटो अंडरस्टैंड सुमन मैं अभी मैरेड हूँ मेरा हस्बेंड है पहले जैसा कुछ भी नहीं है चाहे सब कुछ बदल गया हो लेकिन मैं तो नहीं बदला मैं पहले जैसा सुमनी हूँ मैं बिल्कुल भी नहीं बदला तुम्हाँ ना प्लीज प्लीज, एक बार आचो, आचो प्लीज, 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 ठीक है, मैं आउंगी झाल majके मैं आचो जांगी खुआ झाल गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग तुम खाने रहे खा तु रहा हूं रात को नेन पुरी हुई हां आंख खुली तो सुबह हो गई थी कल के लिए सॉरी कहां गई थी याद नहीं है अच्छा नाइरा तुम अकेली मत निकलना अगर कोई भी जरुवत हो तो मुझे कॉल करना ओके टेक केर बाई हलो मैंने दर असल सॉरी बोलने के लिए फोन किया है नारा तुम्हे आने की ज़रुरत नहीं है ने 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 मैं तुमसे मिलना चाहती हूं ने ने मैं तो बिल्कुल ठीक हूं तुम्हें आने की कोई ज़रुरत नहीं है कल की बातों के लिए सॉरी कहने के लिए फोन किया मैंने तुम्हें नारा अगर तुम बिजी हो तो मैं तुम्हारे लिए वेट करूंगी ने ने मैं बिल्कुल बिजी नहीं हूं ओके क्या करते रहते हो हर वक्त फोन पर सुमन देखो बार-बार शादी के रिष्टे तोड़ते तोड़ते मैं बहुत ठक गई हूँ आपकी बार लास्ट टाइम है तुम्हें पता नहीं है ममी पापा के साथ परिशानी हो रही है अगर इस बार कुछ हुआ तो मुझे घर में गुसने नहीं देंगे ठीक है न तो तुम तुम मेरे पास आजाओ तो फिर चलो हम लोग शादी कर लेते हैं ये सब प्यार व्यार को गोली मारो शादी के बाद हमारा प्यारा सा परिवार होगा फिर बच्चे होंगे फिर हैपी फैमिली कौन सी शादी कौन सी फैमिली कैसा बच्चा फिर शुरू कर दिया हो तुमने ये सारी बाते तुम्हारे दिमाग में अभी से ही क्यों आ रही है देखो तुम हमेशा से बच्पना मत किया करो थोड़ा सीरियस हो जा अरे बाबा मैं तो सीरियस ही हूँ महा सीरियस हूँ मेरे बैंड को लेकर मैं बहुत सीरियस हूँ मेरे बैंड का जब तक अच्छा नाम नहीं हो जाता मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा सुनो शादी के बाद कुछ रुकेगा नहीं तुम तो एस्टाइबलिश्ट हो गे हमारा बैंड है हम काम करेंगे तो प्रॉब्लम कहा है श्मान किया दर कि अगर मंतुंए टजडिवादी नहीं कर पाओंगा श्मझमें 16 अगर वह तो अपने तरीके से मैनेज लो आरे वा चुम किकी बार कितनी बार शादी तोड़क है व्रेश्ट एकि शादिनर नहीं बोलना चुब्र शादी से रिलेटेट कोई बात नहीं होगी, जाओ तुम जाओ, शादी कर लो, जाओ सुल्तानपूर निवासी, जनाब बहुमत फकरूल बसार की बेटी, नायरा बसार के साथ, पचास लाग एक रुपे महर लेकर, निकाह के बंधन में बंधने जा रहे हैं बोलो, निकाह कबूल है, बोलना, कबूल है, कबूल है, नायरा, सुमन आया है, ज़रू कुछ ने कुछ तमाशा करेगा, लगता है थोड़ी सी देर कर दी, मुझे से शादी करोगी, नायरा, क्या हो रहा है, अरे, अरे, ये क्या, अरे, ये तो अंगोठी पहना रहा है, कुछ तो करो, अरे, रुको, नायरा, नायरा, रुको, ए, रुको, ए, का जारे है तुम, रुको, छोड़ो मुझे, चोड़ो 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 कर एक लड़की से शादी करने जा तॉ मैं तुमसे प्यार करता हूं है लॉब यू तुम फिकर मत करो ऐसे कई देश्च जो हमारे प्यार को स्विसकारते हैं हम नहीं जाकर सट्म हो जाएंगे मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता यॉझे यह लोगाय करता हूं नहीं है हाँ हाँ चलो चलो यहां से अरे चल्दी कुछ करो वो लोग तो जा रहे हैं जाने दो से यह लो देखो आगया भाई तू तो साले ओरिजनल गे निकला रहे हस्बिन के तौर पर लड़का बुरा नहीं था एट लीस सुमन से तो हैंसम ही था तो फिर तू शादी कर लेती मुझे खामका देवदास क्यों बनाना चाहती है बहुत ओड रहा है ना लड़का हैंसम भले ह पर मेरे लड़का सुमन की तरह तो नहीं था उस लड़के से जो भी शादी करेंगी न वहीं कि अफते में मर जाएगी क्यों ऐसा लगता है कि वह ब्रश ही नहीं करता है इतनी बद्बू आ रही थी हुआ है तुम लोग अपने अपनी कॉफी उठा लो और मैं तुम्हें द सुनो शादी के बाद तो बच्चे बच्चे पती परिवार को लेकर बिजी हो जाओंगी तब तो तुम लोगों के साथ ऐसे टाइम फास नहीं कर पाऊंगी समझे मुझे लगता है तुम लोगों को इस बारे में सीरियस होना चाहिए हम लोग तो महा सीरियस हैं सिर्फ मेरे कंपोजेशन में गाना हो जाए सब कुछ बिखरा हुआ टूटा हुआ बाहर से बिखरा हुआ पता चल जाता है अच्छा छोड़ो ना यह सारी बात हैं आओ सुमन ऐसे पागलपन क्यों कर रहे हूँ हर और चाहती है यह उसके लिए एक ही सही पर पागल आशिक रहे तुम ऐसा नहीं चाहती कि मैं कोई पागलपन करूँ नहीं मैं नहीं चाहती हूँ तुम शादी करके अपना घर बसा लो देखो इनसान अपनी जिन्दगी में गलती करता है लेकिन उस गलती को गले लगा कर जीने का मतलब है सपनों की दुनिया में जीते रहना गलती चलो सब कुछ भूल जाते हैं गलती जिस रिष्टे के लिए तुम हर वक्त भगवान को शुक्रिया अदा करती थी अभी वही रिष्टा तुम्हें गलती लग रहा है क्यों मुझे छोड़ कर चली गई थे जो यह तुम्हे साधी है प्रकुनिया मुझेस ⁱ जो तुम्हें आरा भी दौझेस ⁛ुझण ⁹प ⁉भ ⁈इअ ⁋द। ⁈द। ⁈द। ⁉द। ⁣ ⁣ ⁣ ⁳ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ ⁦ ⁣ ⁣ ⁦ ⁣ ⁡ ⁣ ⁣ ⁿ ⁣ ⁩ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ ⁡ ⁦ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ ⁣ एधर स्टाq सर्छ उनेुक्तों सामने आती और टु मुझे मुझे जाए न lotta मेरा game कर ना बनदु जाता है अपनाद कर ना और को देता हूं मैं जर तुम मैं मैं क्या थो एधर मैं सुस्योछ वी होगी नियुट सूसरी मुछ से गल्ठी होगी यू कि लेकि dość मुझे बताओगी एए कि मुझे छोड़कर क्यों चली गए बोलो मुझे छोड़कर क्यों चली गई नायरा जरुरत से ज्यादा अभिमान में मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहने दिया तुम मुझे बिल्कुल भी नहीं समझ बादा मुझे भी तो नाराज होने का हक था प्रूब दो कि तुम्हारा गो जई ठीन बहुत प्रूद करते हैं कर दो कर दो कर दो दो कर दो खनू कर दो कि अटते हैं, कि अरना हैं he was व अरना है है साल मों ! साल वारए बॉ Мар gust हुआ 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 मैडम, कल ऑफिस से घर आने के बाद पूरे घर में पानी हो गया था उपर जाकर देखा तो ये बाद टब में बैठी हुई थी वहीं से पानी ओर फ्लो हो रहा था मुझे तो कुछ समझ में निया रहा है कि इसको क्या प्रॉब्लम हो रही है बताओ प्लीज क्या बताओं आई डून नो क्या बताना है तुम मुझे साइकाट्रिस के पास लेकर आयो हम लोग डिसकस कर रहे हैं तो फिर हम लोग किसी और दिन मिल सकते हैं हमारे बीच अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो ये बहुत जरूरी है इससे काफी परेशानियों का हल निकल जाता है रुबेल चले मैडम तो फिर हम चलते हैं ठीक है नाइरा तुमने डॉक्टर के सामने कुछ कहा क्यों नहीं क्या कहती तुम जो उल्टे सिर्यस अपने देखती हो तो क्या है तुम इन सब बातों पर यकिन करते हो पता नहीं जा करे हो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है कि अरे चोड़ो भी कैसी है जी ठीक हूँ पर मैं आपको पहचान नहीं पाई वो मेरा नाम हमीद है C.I.D. आफिसर हो आप तो मुझे पहचानेंगी भी नहीं तर असल आपने उस दिन 999 पर फोन किया था ना आप आस्पिटल के सारे फुटिज देखे है रूबेल, चलो आपके अस्बेन है मेरा नाम रूबेल है हेलो आप अपना कोई विजिटिंग कार्ड दे सकते है मुझे गपे मारने का शौक है मुझे किसी दिन आपके आफिस में आखे गप मारूँगा ये लीजे अच्छा अगर आप बुरा ना माने तो क्या हम जा सकते हैं बिल्कुल कहीं मैंने आप लोगों को डिस्टब्ट दूने कर दिया सी यू सच बोलो तो बेज़दी लगती है चलो क्या बात है खुलकर बताओ पहले तुम बताओ कि तुम कैसी हो और तुमारा वो गधा हस्बिंड कैसा है मैं तो बहुत अच्छी हूँ और मेरा गधा सा हस्बिंड तो बहुत ही अच्छा है उसे अभी प्रमोशन मिला है तो वाइस प्रेजिडेंट हो गया है तो इसका मतलब हुआ कि मैं उसे अब गधा नहीं मुला सकता न ये बोलने का चांस तो नहीं मिलेगा लेकिन तुम CID ओफिसर हो तो बोल सकते हो अच्छा थोड़ी दिर पहले यहां से एक कपल निकल के गए मिस्टर रुबेलो और क्या तो नाम था उसकी वाइफ का वो दोनों तुमसे ही मिलने आये थे ना? हाँ, आये थे अच्छा, उनलोगों का केस क्या है बताओगी? सुनो, हर हस्बिन के लिए उनकी वाइफ पागल होती है अच्छा, एक केस लेकर मैं तुम्हारे पास आया था बात यह है कि हमारे डिपार्टमेंट का एक जूनियर आफिसर आतिक नाम है उसका उसके पास ट्रिपल नाइन पर एक कॉल आता है वह दौड के हस्पिटल जाता है एक औरत एक पेशिंट को लेकर आती है उसे एडमिट करने की कोशिश करती है उसके बाद वो पेशिंट गाइब मैंनेजमेंट का कहना है कि उस वक्थ हस्पिटल में कोई पेशिंट एडमिट नहीं हुआ ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई पेशेंट आया और फिर गाइब हो जाए वो जो कह रहे हैं सच भी हो सकता है 2016 में तामिल नाडो में ऐसा ही एक केस हुआ था पूरा सिस्टम बोल रहा था कि पेशेंट नहीं है सिर्फ उस पेशेंट की वाइफ बोल रहे थी कि उसने अपने हस्बन को उसी हॉस्पिटल में एड्मिट किया था बड़ी अजीब सी बात थी ओ, मुझे तो ये बात पता ही नहीं थी आक्चुली वो और तो एक स्क्रिजोफिनिया पेशेंट थी कई बार ज्यादा मेंटल स्ट्रेस की वज़े से भी ऐसा होता है अच्छा तुम क्या जानना चाहते हो बताओगे मैं दरसल चाहता था कि अगर तुम मुझे आसान भाशा में समझा सको ऐसी केस में क्या-क्या होता है लोग कैसे बरताओ करते हैं एक्साकली बताना मुश्किल है पेशेंट के साथ काफी दिन बात करने के बाद ही पता चलता है लेकिन ऐसी कोई बात जो mentally बहुत effect करती हो जैसे कि रेप, financial issues, betrayal, secret revealed ऐसी कोई परेशानिया हो तो पेशेंट टो पेशेंट वेरी करता है बाइद वे तुम में तने इंट्रेस्टिट क्यों हो बताओगे something is wrong मैं शोर नहीं हूँ not even closer but there is something क्यों बैं मैं तुझे फोन कर रहा हूं तो फोन के नहीं उठा रहा था चल माल दे क्यों सावाल हां तेरा पहले गाओ अधरी भाकी एपहले वह पैसा थे आपके अभाइब क्या मेरे से तो यहां निकल बार निकल लोग निकल निख रहा है चाल जुए निख क्या रहा है इसमान इसे तुछ में तो अध्या रहा है इसे फिर चुर्ण पेसा दे निकाल माल निकाल निकाल तु यह सही नहीं कर रहा है अब तु फिर सब बोल रहा है चल्दे माल यह बच्चा पार्टी लोग चलो जाओ यह से निकला चलो निकला निकला भाई को कि वो लड़की अकेले फॉर्म लेके फिल अप कर रही थी जी वह फॉर्म तो आप लोगों के पास होगा एक फोटो कीज़ कर मुझे वाट्साब कीजिए जी बस अभी बेज़ देता हूं साँ ओके थैंक यू के दो किपी है इस हॉर्म तो बसे पास हमें के सब्सका मोगों के privacy कि वे इसके हैं touर्ः नाइरा, तुम्हें ये फिल्म देखनी चाहिए कौन से फिल्म? वाल स्ट्रीट बिजनिस लैंड मार्क के तोर पर अगर कोई फिल्म है, तो वो ये है मैंने, मैंने देखी है ये फिल्म माइकल डगलस, राइट? सुमान, रात बहुत हो गए घर जा, मुझे भी घर जाना है, मैं जा रहा हूँ तुम्हे कुछ चाहिए, पानी वगरा कुछ चाहिए, लेकर आओं क्या? नहीं, जरूत नहीं है सुमान, तुम इतनी बार मुझे फोन क्यों कर रहे हो, इतनी बार फोन क्यों कर रहे हो मुझे, और ये वीडियो क्यों भेज रहे हो? अजीर बात है, बुराने फोटो और वीडियो बार बार क्यों भेज रहे हो मुझे? मैं तुम्हारे कॉल्स काट रही हूँ, फिर भी फोन किया जा रहे हो मैंने नशा किया है क्या, ये ड्रग्स को लेकर अपने साथ मजाग कर रहे हो तुम, हाँ, मुझे फोन क्यों कर रहे हो तुम्हें पता नहीं है नैरा किसके लिए ड्रग्स लेता हूँ, कब ड्रग्स लेता हूँ, किस वज़े से ड्रग्स लेता हूँ तुम्हें पता नहीं नहीं तुम सामने नहीं होती हो, तुम मुझे क्या हो जाता है ये दुनिया मेरी नहीं रह जाती नैरा बहाब गार समय नहीं है हुरो। नुग रखर into इस लोगे डिवले करें। और आखरी बार आ जाओ मिलने खिर से वही बात। तुम्हें पिछली बार कहा था ना एक दूम से मिलने आई उश्बाड दुमिल आ हुँ। बस एक बार मिलकर चाहो नायरा, और कुछ नहीं मांगूगा तुमसे, कोई रिक्वेस्ट नहीं करूँगा. एक ही बात कितनी बार बोलोगे? हाँ, इसकी बात तो फिर कहोगे कि मिलने आओ. आखरी बार के लिए, प्लीज. ओके. बार के लिए, बार के लिए लिए प्लीज. किस से मिलना है सर आपको मुझे मिस्टर रुबेल से मिलना है जी सर थोड़ी दिर बैठिये ओके सर सी एडी ओफिसर मिस्टर हमीद मिलने आए है कौन मिस्टर हमीद भिजदू जी अरे तुझे बोला ना पैसे भीज़वा दूँगा तो अभी जाए यहां से यहां सुल्सक्राद गरता है만की है, मुझे जर्डते फार कि आगए इसे क्यार दिख रहा है जाना यहां चैल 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 पैसे भीज़वा दूँगा चैल बाद में पैसे wijज़वा है कि नकbok पैसा मिलेगा तो चिल हाँ मैसा नहीं मिलेगा तो किल थोड़ी देर के बाद नहीं रहाने वाली है, जारा समझाई इस पागल को, नहीं तो मैं फच जाओंगा, प्लीज, जा, जा, समझा, समझाई इस, जा, सुन, तुझा, मैं तुझे पैसे पहुंचा दूँगा, जा, राजू, तुझे क्या लगता है, आज मैं मेरे पैसे कर, मर, ए राजू, इतने गुस्से में कहा जा रहे हो, पैसो की तलाश में, ठक गयाओं मैं, यह कौन है, हाई, अरे तुम आओ न, तूझा, शाम को मिलता हूँ, तूझा, भाई थोड़ा जल्दी जल्दी करना, मैं यह पूरा दिन बैठने ने आया हूँ, यह आदमी है कौन, और यह ऐसे क्यों बोल रहा है, अरे वो यह जो आया है, कुछ पैसे उधार लिये थे, मै बाता नहीं पा रहे है, कितने पैसे, तुम परिशान मत हो, राजू गया है न, पैसो का इंतिसा, अजी बात करे हो, कितने, 15,000, तुम्हें देने की जरूत नहीं है, राजू इंतिसाम करके ले आएगा, यह लो, उसे पैसे दो, और उसे भागाओ यहां से, जाओ देकर आपड़ो, अब जाओ, इसरा काला कि आओ, प्रेकर से, आपड़ों पाता न on a 281, ौन GPA 2, यह लिए यह दो, अपड़ों कक्योर के देनिए दिए कि उसले कुछार्चा आँ ग धर सुमर्वादर, और आँking तुम अभी भी ड्रॉग्स लेते हो ना? पहले जैसा नहीं लेता हूँ, बहुत कम लेता हूँ. लेकिन मैने एक डिसिजन लिया है. आज के बाद से, मैं बिल्कुल भी ड्रॉग नहीं लूँगा. Not a single drop. और कितनी बार तुमें एक ही बात बोलोगे? हर बार बोलते हो आखरी बार, हर बार बोलते हो last time. और कितनी बार, कितनी बार एक ही ड्यालोग बारोगे तुम? नायरा, मैं सच कह रहा हूँ. प्लीज, ट्रस्ट में. ये लो, मैं अपनी सर्की कसम खाता हूँ. मेरे सर्की कसम, मेरी कसम. मैं अब बिल्कुल भी ड्रग नहीं लूँगा वादा करता हूं तुमसे ट्रस्ट मी नायरा मैं यह जानता हूं कि मेरी हालत मेरे दिल के हालत बिल्कुल भी सही नहीं है नायरा मैं सेव मी प्लीज मैं ड्रग नहीं लूँगा नायरा सच्ची सच्ची प्रामिस। प्रामिस। सौरी आपने रेसेप्शन में जब बोला तो मुझे बिल्कुल भी याद नहीं था। बुरा मत मानियेगा। और मेरी वाइफ ने ये बात मुझे शेयर नहीं की थी, तो मैं थोड़ा कन्फ्यूस था। अरे नहीं, ये सब तो होते ही रहता है। और इस देश के लोग पुलिस वालों को थोड़ा कम ही पहचानते हैं। ऐसे कोई बात नहीं है। अच्छा, वो हॉस्पिटल के बाद और कुछ नया तो नहीं हुआ है न। नहीं, एक्चुली ऐसी कोई बात नहीं है। मैं दरसल आपके वाइफ के कंडिशन के बारे में एक दो बातें पूछना चाहता था, अगर आपको बुरा ना लगे तो। नहीं, नहीं, प्लीज। अच्छा, उस दिन आप लोग डॉक्टर अफ्रोजा के पास गए थे ना। वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। अच्छा, उसी से मुझे पता चला कि आपकी वाइफ मानसिक तोर पर बीमार है। अच्छा, इस बीमारी से पहले तो वो अच्छी ही थी ना। हाँ, अच्छी थी। कोई एक्सिडेंट हुआ था। नहीं, कोई एक्सिडेंट नहीं हुआ। अच्छा, आप लोगों का कोई बच्चा है। नहीं। सच कहूं तो आपके जैसा आजमेंट मिलना मुश्किल है। आज कल इतना सेक्रिफाइस कोई नहीं करता है। सेक्रिफाइस क्यों बोल रहे हैं। प्यार भी तो कह सकते हैं। और आप भी अपनी बीवी से ज़रूर प्यार करते होंगे। हाँ, करता था। थांक्यू सो मच, आम मैं चलता हूं। थांक्यू सो मचूं। थांक्यू सुमूट। मैं प्लेजर। नायरा, तुझे ना सुमंद को थोड़ा सा वक्त देना चाहिए। वो कुछ भी समझने के हालत में नहीं है। तेरे जाने के बाद उसने ड्रग्स लेने सुनों कर दिया। और इस वजह से वो अपने दिमाग पर कंट्रोल नहीं कर पाता है। अचानर सी गुस्सा हो जाए। जा तुझा, जा निकल, अरे जा जाना। जाना। यह क्या, यह तो पागल हो गया है। इसका इलाज करवाना पड़ेगा। यह मतलब पागल। सुमंद की टर बज़ाता है। जाओ निकलो, जाओ निकलो यह से। सुमंद को ऐसे दिख के अच्छा निहीं लगता है। तकलीफ होती है। ड्रग के लिए पागल सा हो जाता है। लादे। नहीं है सिगरेट। तेरे अलावा उसे कोई नहीं समझ सकता। अरे तेरे पॉकेट में निकालना नहीं है। निकालना। सर्प्राइब वोँ थीक से पता किया है नौ। जी सर। तीन दिन से कड़ी नज़र रखी है। सब ठीक है सर। दोबारा गलत इंसान को टार्गेट तो नहीं किया। नहीं सर। 100% है सर। ठीक है तुम जा सकते हो। ठीक है। ठीक है। वाव। वाव। जी उसके बाद तुमारे तीनों गानों को मैं हमारे देश के टॉप थ्री ट्वेंडी सिंगर्स से गवाऊंगा। लेकिन भाई, मैं किसी दूसरे के लिए गाने नहीं का था। मतलब मतलब मेरा गाना भाई, मैं ही गाऊंगा। दूसरा कोई नहीं देखो सुमर, तुम बहुत इमोशनली बात कर रहे हो। सबसे पहले अपनी पोजिशन बढ़ाओ। अपनी एक जगा तैहर करो। उसके बाद अपनी मर्जी से गाना। ये तीन गाने क्या तुम्हारे आखरी गाने हैं। आखरी गाने नहीं हैं। लेकिन उसके बाद सेक्ड़ों गाने बनते रहेंगे। मुझे अच्छे से बताएगे। वूफ। Anyway, नायरा के थुरू आयो तो ये सब बोला। तुम्हारा गाना तुम्हारा डिसिशन। बट आयमस से। तुम वाइजली बात नहीं कर रहे हो। और मौका बार बार नहीं आता। तुम्हें मौके का सही इस्तमाल करना चाहिए। लवी भाई, तुम मुझे एक बात बताएंगी क्या। बोलो, अगर मैं गाहूं तुम परिशानी क्या है। सुमान, तुम बुरा मत मानना। तुम्हें कोई पैचानता नहीं है। कॉर्परेट वर्ल्ड बोलो, या इन जन्रिल ओडियंस बोलो। तुम्हारा कहीं कोई फील नहीं है। और अज बिजनस्मेन, फ़ lif, 40 hour झाली तुम्हें तुम्हें तुम्हेंज़ू तुम्हें हां जिस्थ। इण फुमौंट विस्थ। आछे, आछे आछे खुम्हें व्यूजू कि को प्श्दिट झाल कि आण ईफृ जए कि टो थैबूर्य reciprocal कि तृ je नाइरा, तू अगर जाती तो अच्छा होता, क्यों? तू सुमन को समझती है ना, तू अगर साथ रहती तो वो थोड़ा शान्त रहता है, हाँ समझती हूँ, लेकिन सुमन के साथ कोई देख लेता तो घर में बहुत प्राब्लम हो जाती, क्योंकि लाभी भाई मेरे बड़े भाई के बेस्ट फ्रेंड है, तो समझ रहे हो ना, बह प्राब्लम हो जाती है, वो देखो, हमारे म्यूजिशन आ रहे हैं, मीटिंग का क्या हुआ, नहीं होगा, क्यों, क्योंकि तुम्हारे वो लभी भाई, आलू प्यास का धंदा करते हैं, मतलब क्या है, मतलब मेरा गाना, मेरा कंपोजिशन, लेकिन गाएगा कोई दूसरा, जिसके डिजिटल फैंस ज्यादा हैं, मेरी महनत से लिखे हुए गाने, गाएगा कोई और, और मैं पीछे बैट कर क्या हर्मोनियम बजाओंगा, बटासर, कंपोजर तुम्हारा क्रेडिट तो रहता, कंपोजर के नाते क्रेडिट का मैं क्या करूँ, मैं कंपोजर बनने न असलाम वालेकुम, मतलब, अब मैं तुम्हें कैसे बताओं, तुमने जिस लड़के को भेजा था, वो अच्छा गाता तो ज़रूर है, लेकिन मुझे लगता है, मेरा मतलब है कि मैं जिनके साथ काम करना पसंद करता हूँ, वो वैसा नहीं है, उसके साथ काम करना मेरे नहीं है, मैं उसके पीछे इन्वेस्ट नहीं कर पाऊंगा, नहीरा, सॉरी, अब भाया, उसकी तरफ से मैं सॉरी बोलती हूँ, एक बात है भाया, आपको इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इन्वेस्ट करूँगी, लेकिन प्लीज, अब बस एक मौका दीजे, उससे गाना रेकॉर्ड करवा लिजे, ट्रस्ट मी भाया, वो बहुत अच्छा गाएगा, नहीरा, तुम सारा खर्चा उठाओगी क्या, जी भाया, प्लीज, अच्छे ठीके, जब तुम सारा खर्चा उठाने के लिए त्यार हो, तो मैं उससे एक मौका दे सकता हूँ, ठी भाया, वो मैं यह कह रही थी कि मेरी एक और रिक्वेस्ट है, मैं इन्वेस्ट कर रहे हूँ, यह सुमन को मत बताईएगा, ओके नहीं रहा, मैं अभी कॉल करता हूँ उसे, अभी कॉल करता हूँ, ओके, ओके, लबीब महमूद, देखो सुमन, मैंने बहुत सोच समझ कर यह फैसला किया है कि तुम्हें एक मौका देना चाहिए, मुझे तुम्हारी हर शर्त मनजूर है, जी भाया, तुम्हें रिकॉर्डिंग में मिलते हैं, ठीक है भाया, क्या कहा, रिकॉर्डिंग के लिए बुला र जाना पड़ता, हाँ, हाँ, याँ, हाँ, हाँ, हाँ कुछ समझ में आया नहीं सर तुम समझ भी नहीं सकते हैं झाल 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 अरे आप यहाँ हामिच सर कैसे हैं ठीकुण इट की भट्टी में क्या कर रहे थे ये इट की भट्टी मेरे दोस्ट की है ओ इसके मालिक तूहीन साहब है ना हाँ हाँ तूहीन मैं जानता हून этому वो तो अभी अमेरिका में ए वो अभी अमेरिका में है, मुझे पता नहीं था ओके, हामिच सर, मैं चलता हूँ हाँ, जरूर ओफिस में चाय पिने आईएगा हाँ, आता हूँ दिल की बेचैनिया, करती गुस्ताखिया जब ही देखू तुझे, चादी है मर्द होशिया गम भी देता है, हस्ते हस्ते, ऐसा ये इश्क हुआ चाह के भी न, दिल की बाते, खुद से ही न कह सकूँ दिल देता वियां करके दिल करता शैतानिया दिल देता वियां करके दिल बंद कर तो, ये गाना मेरे से ज्यादा सुमन अच्छा गाता है गाओ तो सुमन? गा, ला, गिटार दे दो दिल की बेचैनियां करती गुस्ताखियां जब भी देखो तुझे ये लो, लो पानी पी लो क्यों गया? सुमन, अगर तुम कुछ दिन और ऐसे बिना ड्रग्स के रहोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा एकदम एवरिधिंग विल बी ओल राइट अच्छा, सुमन ड्रग्स नहीं ले रहा है? नहीं, पिछले एक महिने से सुमन बिलकुल भी ड्रग्स नहीं ले रहा और लेगा भी नहीं येस, आम फ्रेश शुरू करो कल रात को मैंने एक नई ट्यून बनाई है अच्छा, बहुत बढ़िया है, सुनोगी? सुनाओ ये सब क्या है? ये सब कहा से आया? अभी गाने के बीच मैं बातरूम गया था ना? गया और ले लिया सुमाई, ये सब क्या है? नैरा, ये सब ना, मेरा नहीं है ये सब तो इसका है, ये ड्रग लेता है मेरा? ये मुझे फसाने के लिए ये सब कुछ तुम्हारे सामने लेके आ गया क्योबै कमीन है, ये सब तो तू लेता है, तू नैरा को बताना अभी आया, देखा, बिना बात किये चला गया, चोरे दिल में, एक तो चोरी छुपे ड्रग लेता है, फिर मुझे फसाता है, यकीन मानो, अरे मेरी तरफ देखो, मैं बेलकुल फ्रेश हूँ, तो फिर ये सब किसका है, मेरा है, मैं, मैं ड्रक्स लेता हूँ, मैं ड्रक्स ले मैं ड्रक्स लेता हूँ, मैं ड्रक्स लेता हूँ, तो तुम लोगों को क्या, मैं ड्रक्स लेता हूँ, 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 मैं ड्रक्स किया करेगा है धुमाइग लेता कई है स्वुमारे क्राग ले तो तुछ एक्षा प्रूटें सुमझ है इस राजु के बूलने पर मैं तुम्हारा साध दे रही है ताकि तुम जानवर से इनसान लेकिन तुम जान्मर आगे कभी इंसान नहीं बन सकते तुम कभी नहीं बतल सकते तुम जानवर हो और जानवर ही रहोगे इधर देखो इधर देखो तुम्हारी ये शकल मुझे जिंदिकी पे कभी मत दिखाना समझे कभी भी नहीं इसलाम वालेकुम वालेकुम असलाम जरा मेरे साथ चलिए ना आप कौन है मैं पुलिस चलिए ए राजू आओ आओ बैठो बैठो सुनो मैं तुम्हें ज्यादा परिशान नहीं करूँगा तुम्हारा दोस्त सुमन है न उसके बारे में एक दू सवाल पूछना है मुझे क्या जानना चाहते हैं बताईए तुम सुमन को कब से जानते हो? सुमन मेरे बच्पन का दोस्तें दरसल वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है सर हम लोगों को गाने का एक बैंड था रॉकरस तो मैं बुरा नहीं लगा? जब उसने उसने तुम्हें धक्का मार कर बैंडस से बाहर निकाल दिया? अरे नहीं, बुरा क्यों लगेगा, दोस्त है ना मेरा, उस दिन चायद नशा उसे जादा पढ़ गया था, इसलिए उल्टा सीधा बोल दिया उसने तो फिर तुमने बैंड में कंटीन्यू क्यों नहीं किया एक गिटारिष के हाथ से जब गिटार चीन लिया जाता है, तो मानो सब चीन लिया गया है वैसे मैं सब कुछ भूल गया था, मैं उसके घर भी गया था और जाकर हाल-चाल जानने की कोशिश भी की थी सुना है, ड्रम्स वगेरा बेच कर, घर में ताला वाला लगा कर, फोन आफ करके कहीं भाग गया है नहेरा की शादी वो मान नहीं पा रहा है सर तो क्या सुमन ने इसी वज़े से ड्रग लेना शुरू किया? नहीं, ड्रग उसे पहले ही निगल चुकी थी शादी के बाद थोड़ा और बढ़ गया और उसी के वज़े से फ्रस्टेशन भी बढ़ गया ये लो, पिछले महने के यूटूब का रेविन्यू, साथ असार रुपे तुम लोग निराश मत हो, प्लीज हमारे कमाई का जरीया था यूटूब और स्टेट शो और एक टाइम पे तो बैंड का शो भी बंद हो गया सिर्फ यूटूब के पैसों से हमारा बैंड चल रहा था और उसी वज़े से सुमन फ्रस्टेट होने लग गया हमें अलाग-अला कमपनी से बात करनी होगी सारे यूटूबर कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं देखो मैं हर जगा जा रहा हूँ हर किसे से बात कर रहा हूँ हर एक म्यूजिक कमपनी में जा रहा हूँ वो लोग मना कर रहे हैं जितनी बार माना करेंगे उतनी बार जाओंगा, जरूरत पढ़े तो बार बार जाओंगा, मुझे कोई परिशानी नहीं है, बढ़ तुम लोग निराश मत हो, प्लीज, और एक बत और, नायरा को हमारी इस फाइनेशल चीजों के बारे में कुछ भी मत बताना, वो थोड़ी ज्यादा इमोशनल है, सबसे उधारी, चिल्लम चाली, बहुत प्रॉब्लम्स थी, नायरा ने सुमन को छोड़ कर किसी और सो शादी कर ली, ड्रग लेते लेते सुमन की जो हालत हो गई थी, दुनिया की किसी भी लड़की के लिए, वैसे इंसान के साथ घर बसाना मुम्किन नहीं था, उसके बाद भी नायरा ने बहुत कोशिश की थी, कुछ नहीं हुआ, तुम्हारे पास सुमन के साथ वाली कोई फोटो है, क्यों नहीं होगी सर, उसका दोस्त हूँ, अच्छा, मुझे फोटो वाटसर पर, हाँ, शौर, हाँ, अतिक सुनो, जी सर, मैंने एक इंक वारी मेल तुम्हें सी-सी किया है, सर, जरह देख लेना, और जितनी जल्ली पॉसिबल हो, मुझे फीडबैक देना, जरूर सर, ओके, जी सर, जी, जी, ठीक है, सुन तुझे याने सा मना किया था ना, ओध भाइ भाई तुझे वहाँ आ चाके बैटणा, बैट, बैट, पैट, इहां चाब एट जा बैट भाई थोड़ा सधिर देना, थोड़ा सभू मुझे सहेन रहा ह कर देंसर, चार थोड़ा सथूरा है कि एक दोना अग्या क्ली स्विज्ट ऑर रभाइ्ट कोष्ट अपाइव थे पाहर ने सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्लीज भी टेडिये अग्या सब्सक्राइब अच्छे जलिकलन यह इस निकल्जा वर्ना छैकी छे कोली डल दूंगा तेरे भेजे में निकल्जा नाइधर पकड़ु से पकड़ु से हरे अरे अरे मारु से मारु से मारु से मारु से सुमान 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 प्लीज ने सुमान प्लीज प्लीज यह प्लीज रे प्लीज में डे ने खर कर दो कर दो कर दो दो कि फोन क्यों नहीं रिसीव करती प्लीज मेरे घर बरिवार से दूर हो जाओ मेरा घर मत तोड़ो तुम मुझे समझ नहीं आ रहा है नायरा हमारे बीच प्रॉब्लेम क्या है तुम्हें जो भी वैसे चाहिए मैंने तुम्हें वह दिया मेरे में प्रॉब्लेम क्या है बताओ मैं सिग्रेट नहीं पीता दारू नहीं पीता ड्रक्स नहीं लेता क्या ये प्रॉब्लेम है क्या यही प्रॉब्लेम है आई लव यू नहीरा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं क्यो खाटध के बढा सीरी अफिसर हामीद बोल रहा हूं है सर बोली दाका में थे और थे वहूं सब हम सभी लोग उदर रही रहे थे तैस में हम सब हम सभी का घर वहां आसपासी था सर मतलब उस दिन तुम मुझे नारायन गंज की कहानी बता रहे थे जी सर अच्छा सुनो इस के सारे अपडेट्स मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा हैं अभी रखता हूं ठीक है जी सर हलो सर सर आपको याद है क्या सर एक साल पहले एक है है सर आपको इन दोनों के बीच कोई कनेक्शन लग रहा है होब देर इस सम्थिंग अच्छा अतिक तुम से बात में बात करता हूं थैंक्स पो यह क्वेक रेस्पॉंस करता है थैंक्स तुमस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है है रुको इसके याद की रसी खोल दो वे उस दिन तुम मौर्ग में लाश की और देख रहा था याद है तुझे कौन सी लाश तुझे पता नहीं कौन सी लाश सर नाटक करता है पता नहीं है तुझे बोल किसकी लाश थी सर मौ ढखा हुआ था उसका मौ ढखा हुआ था एले तो मौ खुला हुआ था और तू तो मौर्ग में काफी देर से था आखरी बार पूछ रहा हूँ बता हाँ सर पहचानता था सर कैसे पैचानता था हम लोग एक ही महले में रहते थे सर तुने उसके साथ क्या किया मैंने उसे नशे की आदत लगाई थी सर अच्छा ऐसे जो अमीड़ होते हैं ना सर वो हमारा में टार्गेट होते हैं और ये तो सर क्रेटिव आदमी था गाना वाना गाता था इसलिए मैं उसे एक दिन पकड़ के ले आया और पैसों की लालच में सर मैंने उसे नशे की लट लगा दी पिछले दो दिन से मुझे अलमारी से दवाई मिली है लुक अट में टॉकिंग टू यू डैमेट तुम क्या कर रही हो तुम हम दोनों को फसा रही हो तुम इस सिच्वेशन को समझ नहीं पा रही हो नायरा तुम अब मैं अमेरा नाष्र बहुत दुख रहा है में एक मिनिट में है तुम इंतना नीचे गिर सकते हो इंतना नीचे प्लीज मुन उटाओ मैं बहुत मीचे गिर सकता हूं नहरा मैं नरक के दौर दढ़़ी जा सकता हूं जी, तुम्हारी वजह से मेरी जिन्दगी में इतना ज्यादा सहर घुल चुका है कि मैं तुम्हें पता भी नी सकती प्रॉम्हें, पती तो बहुत है do मैं तुम्हें बहुत हमीर है तो ने को motherfuckers मुझे पोरा सहर निकाल देता हुड में में मैं इसे जिन्दगी मैं तुबरा कभी हमरे साभनीयां पर चपहया ने आख्री बंड़ रहा ठीक दोस्मारे मैं बलकुल आखरी बार के लिए आखरी ब कर दो कर दो वार मतुमे अर्थ पासिछ कर दो, बाट कर दो! तिक! सर अभी अभी गाड़ी निकल के गई है सुना अभी तुम्हारा करेंट लोकेशन मुझे वाटसेप पर भेजो और तुम उस गाड़ी का पीछा कर दे रहो ओके सर वाटसेप्ट मुझे अभा़ी कर दे कάλ़ा है आगे से रएटू फोनोटा, फोनोटा, फोनोटा सुमन, नायरा, नायरा, तुम, यहां पर क्या कर रही हो, रुबेल, रुबेल, सुमन को नापैसो की बहुत जरूरत है, इसने, इसने मुझसे वादा किया है, यह आखरी बार है, इसके बाद यह मुझे कभी परिशान नहीं करेगा, यहां किसी का नाम सुमन नहीं है, यह तो रहा, सुमन, आपकी कलपना है, एक साल पहले यहां सुमन का खोन आप जो भी सोच रही है, देख रही है, सब आपकी कलपना है, आप कह रहे हैं, मैं पागल हूँ, सुमन तुम कुछ बोलो, क्या कह रहे हैं यह लोग, यह लोग इतना कुछ बोल रहा है, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे, यह तो रहा, यहां पर है सुमन, देखाई तो न पून हुआ था उसके बाद लावारिस लाश बोलकर पुलिस को सौंदिया गया था आप उस दिन हॉस्पिटल में पेशिंट के पीछे भाग रही थी रिस्टेप्शनिस्ट ने आपको उस मरीज का रिष्टेदार समझ कर एक फॉर्म दिया और आप ने वो फॉर्म फिलम भी क आप जो कुछ भी कर रही है वो आपके अतीत की कल बना है और वर्तमान एक इल्यूजन है और इसी वज़े से आप नई नई कहानिया बना रही है अब बोलिए मिस्टर डुबिल सुमन का खुन आपने कैसे किया उसके सर में जो बुलेट मिली वो आपके पिस्टल की है आपके लाइसेंस पिस्टल और जो पिस्टल बरामत की गई है जिसे आपने छुपा कर रखा था उस पर आपके फिंगर प्रिंट्स हैं आपने ही सुम है आपने क सब्सक्षब tomar इना की आहे था प्याए है आपने किया है रही किया है आपने कीया है आपने कीया है लो लोड़ादे कि लोड़ा ही अे नाइब स्थाए टुट करके छे लोगा भादेने वादे घादे हैं लो, लो अपने पैसे रो तुझे क्या लगता है, मैंने तुझे पैसो के लिए यहाँ बुलाया है तुम किस चीज के लिए क्या और क्यूं कर रहे हो, मुझे कोई इंट्रेस नहीं है मुझे सिर्फ मुक्ती चाहिए तुम से कैसी मुक्ती, तेरे चाने से हो जाएगा, क्या तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे वाटसाप पर फोटोस भेशते हो, वीडियोस भेशते हो, वाइरल करदेरी की धमकी देते हो इसलिए मैं तुम्हारे पास आती हूँ अरे पागलों की तरह प्यार कटी हूँ तुमसे पागलों की तरह तुम मेरे दिमाग में कही रह गए थे, इसलिए तुम्हारे पास आती थी, लेकिन आज के बाद सुमन, तुम जैसा इंसान, टोटली मेरे दिमाग से shift and delete, delete! Naira, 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 मेरी बात सुनो, Naira, please. मेरी बात सुनो, please. मेरी बात सुनो, please. Don't. Don't touch me. किस बात का don't touch me? किस बात का don't touch me? ऐसा तो नहीं है, कि मैने तुझे कभी टच्छा किया हो, और ये सब पैसे, वैसे, गाड़ी बाड़ी ये सब छोड़ो. I just want you. I just need you, okay? मेरी बात सुनो, Naira. मेरी बात सुनो, Naira. मैं चानता हू, Naira, तुम खुश नहीं हो. ये तुम पर शक करता है, Naira. ये तुम पर शक करता है. वहां तुमने तुने मुझे महरा दुने हो, मुझे मारा दूने हो. Naira, Naira, Naira. नियो UK रहुथ सब हाँ थे negotiating? Yeah, Subhan. Hey, Subhan. Hey, Suse-yan! Naira, Naira, Naaira, जहो लोग अई दूर चलेंगे. वह लोग दूर चलेंगे. दुनिया से बहुत दूर दूर चले जाएंगे हम दो लोगा अपना खर होगा सब कुछ होगा अपना चलो मेरे साथ चलो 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 यह से चलो चौट तो मुझसे प्यार करती हूँ. Say you love me. I hate you. I hate you so much, Suman. तुम मुझे शूट, शूट कर पाओगी. मैं तुम्हारा सुमन हो नायरा. एक इंसान को मारने के लिए बहुत सेदा नफरत होनी जाहिए क्या तो मुझसे उत्ती नफरत करती हो नाएरा? उसे भी कई स्यादा नफरत करती हो मैं तुमसे I hate you so much Say you love me, say, say, say बोलो, बोलो मुझसे प्यार करती हो बोलो, बोलो मुझसे प्यार करती हो बोलो, बोलो, सुमन मैं तुमार्यो, बोलो बोलो बोल Say you love me, say you love me, Naira Say, Naira, you love me बोलो, मैं तुमसे प्यार करती हो बोलो, बोलो, I love you, सुमन Sorry, Naira, sorry, Naira मुझसे गुसे में सब कुछ हो जाता है कुछ समझ में, समझ में नहीं आता Sorry अगर तुम मुझे मार भी डालोगे तो भी मैं तुम्हारे पास नहीं आऊंगी, Suman वो ड्रग्स नहीं लेता वो हर बात पर तुम्हारी तरह मुझे इंसल्ट नहीं करता वो मुझे तुम्हारी तरह जाने को नहीं कहता Suman यह आदमी मेरी बहुत रेस्पेक्ट करता है मेरी तुमसे हजार गुनाओ ज्यादा प्यार करता है मुझसे मैं तुमवरे दिल मैं नहीं हुआ लिए… तुम्हारे करें कही नहीं हुआ लोगों लिए… यो नुट्री नहीं हुआ खुर्थे नहीं.. नहीं मेरी नहीं हो सकते तो किसे गनाइब होगी मार मार मुझे मार मुझे मार तो सीतना आपरी जिल्दिकी नहीं जाए यहाए मुझे मेरी जिल्दिक तो नहीं है यहाए nova । हॉण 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 अजगा, आजगा, आजगा, ये समय हैं ने किन ने किन वो रहां है, आज अरुटा, आजगा वो, आजगा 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 झाल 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 गल रहा हुआ झाल कर दो नायरा नायरा उठो यहां से रिकलना होगा नायरा नायरा उठो प्लीज नायरा हमें यहां से जाना होगा चलो मिस्टर रूबिल आपको हमारे साथ सी एडी आफिस आना होगा कुछ पूस्तास करनी है ए इनको लेकर जाओ चलो मिस्स नायरा आपको और क्या सजा दो आपको तो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी सजा मिल गई है सुमन मर चुका है अब आपको अपनी पूरी जिंदगी एक मरे हुए आदमी के साथ जीनी पड़ेगी त्यान रखेगा अपना चलता हो त्यान रखेगा अपना चलता हो